हलो गैज अक्सर हम अपने डेली लाइफ में इस टाइप के सेंटेंसेश को यूज करते हैं जैसे मुझसे देखा नहीं जाता उससे पढ़ा नहीं जाता तुमसे लिखा नहीं जाता सो गैज इस टाइप के सेंटेंसेश को हम हिंदी से इंगलीस में ट्रांसलेट कैसे करेंगे सो दोस्तो इस टाइप के सेंटेंसेश को हिंदी से इंगलीस में ट्रांसलेट करने के लिए इसका इस ट्रक्चर है subject plus helping verb plus not plus able to plus verb की first form plus other word For example, मुझसे देखा नहीं जाता I am not able to see उसे पढ़ा नहीं जाता He is not able to study तुमसे लिखा नहीं जाता You are not able to write वे लोगों से काम नहीं किया जाता They are not able to work मुझसे खाना नहीं खाया जाता I am not able to eat food Thank you